अभी प्रधान मंत्री मोदी जी जो है वो फ्रांस से अबुधावी पहुचे हैं जाहिर है कि फ्रांस में एमैनियल मैकरॉन जो वहां के राश्ट पती हैं उन्होंने फ्रांस का सरबुचु पुरसकार उनके गले में डाला मोदी जी को सम्भानित किया अब जो है कि मोदी भरसेज मैकरॉन दो अलग अलग देथ के राश्ट अध्यक्ष हैं एक पर्धान मंत्री है एक राश्ट पती हैं तो दोनों की तुलना क्यों शुरू करते हैं Emanuel Macron से देखिए आज की तारीक में जो Emanuel Macron है वो 45 साल के हैं मोदी लगभग 70 साल के हैं ठीक ये जो Emanuel Macron है वो बैंकर कह जाते हैं अधर फ्रांथ के सिविल सर्विसेज और प्लस बैंक कर रहे हुए हैं और बहुत हाइली एजुकेटेड हैं उनके एजुकेशन का पूरा डिटेल फैरिस्त है और मोदी जी की डिगरी के बारे में अपने देश में इनकलाव जिंदाबाद और आलोजनाएं और आजनीती होती रही है हम सब को पता है इसे हमें कोई मतलब नहीं है ठीक हाँ क्योंकि अनुभब और डिगरी दो अलग अलग चीज़ें हैं और दोनों का मत तो है कितना है क्या है यह आप लोग तैकिए उसे हमें लेना दना नहीं है अब देखिए इमैनुवल मैकरॉन की सबसे बरी बात क्या थी जिन्दी के सुरवाती की दोर में जब वो 14-15 साल के थे हाई स्कूल में थे तो उनका एफेक्शन हो गया था उनकी ड्रामाड टीचर से वो ब्रिगीटी मैकरॉन जो कि आज की तारीक में उनकी पतनी है देखिए इमैनुवल मैकरॉन की उम्र है 45 साल और ब्रिगीटी मैकरॉन जब शादी के बाद मैकरॉन हुई वो उनकी उम्र है 70 साल जब उनकी सादी हुई 2007 में तो इमैनुवल मैकरॉन थे 29 साल के और वो थी 54 साल की ठीक तो इमैनुवल मैकरॉन के जो दो सौतेले बेटे और बेटी हैं इन से बड़े हैं इमैनुवल मैकरॉन फ्रांस के राष्ट पती अपने सौतेले बेटे बेटी हैं यह कोई फेमिनिस्ट एंगल के लोग होंगे जो फेमिनिस्ट भैलू के लोग होंगे जो फेमिनिस्ट के पीछे परे होंगे पता नहीं इसको किस रूप में देखें, मैं इसको इस रूप में देखता हूं कि एक आदमी जो चाहता है, जो सोचता है, वो करता है, वो जीता है, उसको अपने जिंदिगी मुतारता है, उसको जीता चला जाता है, और मोधी जी के बारे में, जब हम पहली बार देश के प्र उन्होंने भी बताया कि हां मैं उनकी पत्नी हूं और फिर जो चुनाब की प्रकिडिया होती है लोग उसमें आवेधन डालते हैं अपने उमिद्वारी तैक करते हैं तो उसमें लिखते हैं दूसमें उन्होंने अपनी पत्नी का जिक्र भी किया है तो ऐसा नहीं है कि उन्हों कई लोगों की नजर में वो भगोरे भी रहें और कई लोगों की नजर में वो जूठे भी रहें क्योंकि यह जो आरेसे सेराश्टेस्वग्सेबक है वहां रहने के लिए ब्रहम्चर जिधारन करना पड़ता था तो साहिद हो सकता है उसलिए उन्होंने इतना बड़ा त्याक किया होगा तुट्या के पीछे एक जो नारी प्रतारना है पीड़ा जो भी है उधर हम नहीं जाते हैं अब आगे बढ़ते हैं देखिए अरियों फ्रांस में मुसलोनी के बाद ये सबसे कम उम्र के राष्ट पती बने हैं 2017 में पहली बार चुने गए थे 2022 से दूसरी बार चुने गए तो बता रहे हैं कि मोदी से इनका जो है वह भी 2014 में पहली बार चुने गए और ये पहले प्रधान मंत्री हैं भारत के जो बिपक्ची हैं और दो बार मनलब नहरू गांधी के बाद ये पहले इसे प्रधान मंत्री हैं जो दूबारा चुनकिया हैं बहुत ही पावर्फुल आदमी हैं भारत के साथ तो एक अभिशाप ये हो गया कि भारत को बटवार के बाद के भारत को तु स्ट्वर होना ही नहीं चाहिए था जाहिए हिंदू और मुसल्मान के आधार पर बढ़वारा हुआ था तेक इसलामिक रास्ट बना इसको बरासा धरमसाला बना दिया वहां के पहले के सत्ताधारियों ने और फिर मोदी जी ने क्या किया उसको का चेहरा लेके कि भारत को हिंदू सनातनी सत्ता की व्यवस्ता वाला देश बनाएंगे यह कहके आये थे और सबका साथ सबका विकास से शुरू किया था उसको बाद तिर्प्ति करण पे आये संतुष्टी करण पे आये और भारत को इसलामी करण के मुहाने पे ले आये थी ठीक दूसरी तरफ इमैनुवल मैकरॉन तो 2017 में पहली बार आश्ट पती बने ना लेकिन उचारली हब्दो वाली घटना तो 2015 में हो गई थी उससे फ्रांस आज तक बाहर नहीं निकला है और शायद निकल भी नहीं पाएगा या फिर उसों लड़ते रहना परेगा इसलामिक टेरोरिजम के खिलाब जो खुल के बोलते हैं जब की एक टीचर की हत्या कर दी थी एक मुसल्मान लड़के ने इसलिए कि वो फ्रीडम आप एक्सप्रेशन पढ़ा रहते क्लास में और रिफरेंट के रूप में चार्ली हब्दो में जो छपी हुई थी महमूद साहब का तून उसका जिक्र कर रहा था वो तो वो फेंड हुआ था एक्चुली जो भी हैडिंग हो गई उस टीचर की तो इम्मैन्वल मैकरॉन ने कहा था 17 अक्रोबर 2020 की बात है कि इस्लामिस टेरोरिस्ट अटैक है यह ठीक और फिर कहा था दे ओंट विन वी विल विन हाना यह इसका जो तुर्की दे से आपको पता होगा उसे इस बात की फिक्र नहीं थी कि एक टीचर की हत्या हो गई है उसे इस बात की फिक्र थी कि फ्रीडम आफ एक्स्प्रेशन के नाम पे इम्मैन्वल मैकरॉन प्रिसिडेंट आफ फ्रांस ने उसको डिफेंड किया है काटून को और अल्मुस सारे जो मिडिल इस्ट के मुसलमान देश हैं अरब देश हैं उसने इस बात की आलोश ना की थी कि इम्मैन्वल मैकरॉन ने गलत किया है लेकिन उसका जो एजुकेशन मिनिस्टर था फ्रांस का उसने कहा किलिंग ऑफ टीचर वाजन एटाइक ऑन दे फ्रेंज रिपब्लिक उसने उसे फ्रेंज रिपब्लिक पे अटाइक मा लिया इसलामिक के खिलाप हम सब को एक साथ मजबूत होके खरा रहना होगा बारत में क्या हुआ यह दिखिए यहां नुपुर सर्मा के साथ क्या हुआ टीवी बहस में उसने नुपुर सर्मा ने मुखमद के खिलाप कुछ बोला भी नहीं उसने कहा कि अगर तुम हमारे शिब को गाली दोगे तो क्या मैं मुखमद के बारे मैं ऐसा कह दूँ फ्रेंस के साथ तो मोदी कतर के सामने जुग गए घुट ने टेक दिये वो कतर जैसा चोटा-चोटा मिडिल एस्ट के देश वो क्या देश हमारा देश चलाता है वहाँ एमबेसेडर को बुलाने लग गए और मोदी यहां आके कह रहे हैं कि भारत जो है सेकुलर देश है और यह नुपूर सर्मा को फ्रिंज एलिमेंट के दी एक नभी जिंदल था उसको भी पार्टी सटा दिया जिंदा है कि मर गया पता है नहीं चला यह इतना मजबू सकता की पराखास्टा हो गई घर की बेटी को ने बचा सका इन अपून सकता की पराकास्टा हम बोल रहे हैं लेकिन मोदी के लिए हो सकता है उनका पॉलिसी हो ना उनका देश को ऐसा बनाने की सोच हो हम नहीं समझता हैं ना Emmanuel Macron ने कहा, we'll fight, we'll win, we'll act against Islamic terrorism, वहाँ कायम है, 2017 में वो आदमी वहाँ का रास्टपती बना, 2021 आते आते एक उतने कानून बना दी, यहाँ, law makers in the French Parliament lower house on Tuesday, overwhelming approved a bill that would strengthen oversight of mosque, schools and sports club to safeguard France from radical Islamist and to promote respect for French value. Macron's Landmark Project, इतने कानून बना दी कि French में, France में जो भी मस्जिदें हैं, उसकी फंडी कहा ते होती है, mall भी कहा ते आते हैं, आजान कैसे दी जाती है, उनकी स्कूलों में क्या पढ़ाया जाता है, वो कलब में क्या करते हैं, उस सब पे हम जाज बठाएंगे, उसको देखेंगे, का रहाया जाएगा कि French की सोच क्या है, French की ideology क्या है, French का behavior क्या है, France एक देश कुर्फ में कैसा है, उन्हें उसके ideology को respect करना होगा, value करना होगा, ये कानून मना दिया, ठेक, मोदी जी ने क्या किया, C.A.A. लाया, साहिन वाग हो गया, रोक दिया उसको, N.R.C. लाय, इनकलाब जिन्दाबाद हुआ, रोक दिया उसको, रोक जाब, नहीं करते, क्योंकि इसे भावनाहाथ हो रही है, डर गया क्या, या फिर इसके पिल्जम जो है, एक जिन्दगी से भागने की आदग जो है, अरे जिन्दगी से भागने वाला कोई परधान मंत्री हो जागा, क्या, पत्नी से भागा, जिम्मेदारियों से भागा, खुद की तरक्ती करता रहा, मुख मंत्री बना, और हिंदू का चेहरा ले करके आया, इसलामी करन के मोहन तक देश को ले आया, और भागता रहा, भागता रहा, भागता रहा, बढ़ता रहा, बढ़ता रहा, तो क्या वो एक पुरू शोकर के पूरे भारत को धोके में रख लिया है उस आदमी ने CA गौन, NRC गौन, UCC जो इसा अमान सुन सत्र में आता था खतम उड़ गया, यह सब कबुतर से उसके लिए कहीं से पकर के लाया खेला को ता उसे उरा दिया, चलो शान्ति का परतिक उड़ जाओ, भारत को शान्ति चाहिए, धारा 370, अरे पाप इतना मजबूत नेता धरती पे पैदा नहीं हुआ, अग्रिकल्चर लो ले आया, डुमिसाल ले आया, गुमा फिरा के कश्मीर को वही है, जो रहने दिया, 2019, पांच अगस्त कोई न, वह आता, धारा 370 अड़ाया था, आज तक रूस नहीं बने, रेगुलेसंस नहीं बने, धारा 370 का इंपैक्ट क्या होगा, वह उसे भाशनों में दिखता है, क्या फरक पड़ता है, आपके लिए, हमारे लिए, कश्मीर क्या बदल गया है, तो यह क पांच सदेश से भी, और जो फ्रांस है, वो सिर्फ शे करोड के अवादी है, हुआ दस परसेंट जो हो गया है, मुसल्मान, माइग्रेटेड, पचास-साट लाके करीम है, यहां करोडों में तो घुस बैठी है, उनको प्लीज कर रहा है, मोदी जी, उनके लिए तर्क करते हैं, अल्ला के 99 नाम में सबसांति के संदेशी देते हैं, मोदी जी कहते हैं कि जो इसलाम के आदर्सों से बंदा हुआ देश भारत है, मोदी जी गवरक्षकों को गुंडे तक कह देते हैं, और वो कहते हैं, क्या ये मुद्तियों में, पत्थरों में, क्या हर यो एन्ड वैलू क्या है वो देखिए चारली हब्दो के परकरन के बाद बारा पत्रकारों को आतंक बादियों ने इसलामिक टियोरिस्टों ने खत्म कर दिया वो जुके नहीं है ना ये फ्रीडम आफ एक्स्प्रेशन पे डटे रहे 27 जून 2023 को नहल के मृत्तु के बाद जिसे पुलीसी गोली से मारा गया फ्रांस को माइगरेटेड मुसलिम ने जला दिया और वहां सिफ 9% मुसलिम्स ओन रेकर्ड हैं तो कहता क्या है फ्रांस आज भी फ्रांस उड नौट गिव अप कार्टून्स ड्रॉइंग्स इवन इफ मदर्स बैक डाउं सारे मुसलमान देश मैक्रॉन को गाली दे रहा है सारे मुसलमान देश मोधी को highest civilian award दे रहे है फरक ये है बहुत बड़ा और मोधी किसी और देश के नागरिकों को भारतिय प्रसकार क्यों नहीं दे रहे है वो नहरू प्रसकार तो देते थे थे मदर टेरेसा तको दिया था बादे भारत रत्न भी दे दिया था प्रमांतरन की मशीन होके आ गई थी ना फिर गांधी पीस प्रसकार दिया था कईों को अब तो वो सब मोधी को सूट नहीं कर रहा है अब कोई खलीफा है हिंद जैसा कोई प्रसकार जब क्रियेट करें मोधी जी इस टर्म के बाद 2024 के बाद जो शायद प्रधान मंत्री बने या बनेंगे ही क्योंकि बिकल्प तो कुछ दिखनी रहा बिपक्ष दिखनी रहा तो फिर खलीफा हिंद जैसा एक प्रसकार को हाईस्ट सिबिलियन एवार्ड को भारत के अवार्ड को कंस्चूट करेंगे और फिर मेडल इस से ले करके जिन जिन रास्टा ध्यक्षों ने इनके गले में वो मेडल उप्रसकार पहना है उसको हर साल दर साल गुलाएंगे और देंगे एक साल में दो दो भी दे सकते हैं कोई अमर पीके तो आया नहीं है जिन्दिगी रहते ही तब की कर्ज चुकाई हो जाए तो बेतर है तो चलिए चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेश कर दीजिए जैस याराम अर्योम